आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी फैशन में चल रहे co-ord set की कटिंग और stitching. सारी डिटेल जानने के लिए वीडियो में एंड तक बने रहें। नमस्कार दोस्तों, rr fashion point पे आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। इस पैटर्न बनाने के लिए मैंने लाइनिंग वाला चार मीटर कपड़ा इसमें यूज़ करा है। अगर आप भी इसी टाइप का फैब्रिक परचेज़ करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिखाए गए नंबर पर हमें व्हाट्सएप करें। अब co-ord set में हम पहले बॉटम की कटिंग करेंगे। इसके लिए कपड़े को मैंने लंबाई में फोल्ड किया है, उसके बाद इसे चौड़ाई में फोल्ड करना है। अब जो कपड़े का खुला हुआ साइड है वो मैंने घुमाकर अपनी तरफ कर लिया है। अब हम बॉटम की कटिंग करेंगे। बॉटम के लिए सबसे पहले इस तरीके से दो इंच छोड़ दें इलास्टिक के लिए। अब इस पैंट की लंबाई मुझे तैयार अड़तीस चाहिए तो अड़तीस पे हम पहले निशान लगाएंगे और उसमें तीन इंच एक्स्ट्रा लेंगे फोल्डिंग के लिए। ये अड़तीस पे पहले निशान लगाएं और उसके बाद तीन इंच फोल्डिंग के लिए लें और इस तरीके से निशान लगा दें। इन दोनों निशानों को सीधा करें। यहाँ तक बनेगी हमारी पैंट की लंबाई। अब सबसे इम्पॉर्टेंट है इस पैंट का आसन। आसन देखिए कैसे मेज़र करना है। यहाँ पे जो बॉडी से मैंने मेज़रमेंट ली है वो है 40 इंचेस। फुल हिप मेज़रमेंट 40 है, उसका चौथा भाग करें और उसमें चार इंच एक्स्ट्रा लें तो ये 14 इंच आएगा। 14 इंच में आधा इंच हमें सिलाई का लेना है तो साढ़े चौदह इंच पे मैंने ये निशान लगाया है। अब इस निशान को ढाई इंच अंदर की तरफ ले लें। अब इस निशान को हमें ऊपर की तरफ बिल्कुल सीधा खींच लेना है। यहाँ से बनेगी हमारी क्रॉच की लंबाई। अब हिप मेज़रमेंट का चौथा भाग करके उसमें करीब ढाई से तीन इंच एक्स्ट्रा लें। मैंने तीन इंच एक्स्ट्रा लिया है और तेरह इंच पे ये क्रॉच की लंबाई का निशान लगाया है। यहाँ तक हमारे क्रॉच की चौड़ाई रहेगी। अब इस तरीके से गोलाई वाला शेप देके क्रॉच का निशान लगाएं। अब देखिए इस पैंट में जो मोरी है वो तैयार मोरी मुझे आठ इंच चाहिए तो उसमें एक इंच एक्स्ट्रा लेके मैंने नौ इंच पे निशान लगाया है। अब क्रॉच से लेके मोरी तक हमें ये लेग शेपर से इन दोनों निशानों को मिलाना है। पैंट की पूरी मार्किंग हो चुकी है। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। साइड से जो एक्स्ट्रा कपड़ा निकला है उसमें से हम बाद में स्लीव्स कट करेंगे और पैंट के लिए बॉटम कट करेंगे।
देखिए ये बंद वाला हिस्सा है, पहले इस कपड़े को सीधा कट कर लें। अब देखिए जो बड़ा वाला हिस्सा है पहले हम इसमें से स्लीव्स निकालेंगे। स्लीव्स की जो तैयार लंबाई है वो मुझे 20 इंच चाहिए, तो 20 इंच में हम 2 इंच ऐड करके इस तरीके से 22 इंच पे निशान लगाएंगे। यहाँ तक कपड़ा कट करके अलग कर लें। ये है हमारी स्लीव्स की लंबाई। स्लीव्स की चौड़ाई साढ़े नौ इंच रहेगी। यहाँ से जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे कट करें। अब यहाँ खुली हुई साइड से हमें साढ़े तीन इंच ड्रॉप करना है। यहाँ तक हम स्लीव कैप कट करेंगे। देखिए करीब डेढ़ इंच तक सीधा लें और उसके बाद स्लीव कैप का निशान लगाकर स्लीव की कटिंग कर लें। ये स्लीव मैंने 38 साइज़ मतलब मीडियम साइज़ के लिए कट की है। स्लीव में जो मैं पैटर्न बनाऊंगी उसमें मोरी हमें चौड़ी ही रखनी है। यहाँ से सिर्फ ये स्लीव का थोड़ा सा शेप दे दें, जो एक्स्ट्रा कपड़ा है वो मैंने कट कर लिया है। अब स्लीव को हम इस तरीके से खोलेंगे और स्लीव में हम फ्रंट कटिंग करेंगे। फ्रंट कटिंग के टाइम ये ज़रूर ध्यान रखिएगा कि स्लीव का कपड़ा आमने सामने होना चाहिए। इस तरीके से एक इंच अंदर की तरफ हमें फ्रंट कटिंग लेनी है। स्लीव की कटिंग हो चुकी है। अब बाकी बचे हुए कपड़े में से हम टॉप पार्ट को कट करेंगे। देखिए ये कपड़ा फोल्ड किया हुआ है। अब इसमें से हमें लंबाई के हिसाब से कपड़ा लेना है। यहाँ मुझे तैयार लंबाई 28 चाहिए तो ये 30 इंच लंबा कपड़ा है। अगर आपको इससे छोटी लंबाई चाहिए तो उसके हिसाब से हमें कपड़ा लेना है। अब इसको हम चौड़ाई में फोल्ड करेंगे। यहाँ हिप मेज़रमेंट 40 है तो उसके हिसाब से मैंने इसे 15 इंच तक फोल्ड किया है। साइड से जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे हटा दें, उसमें से हम बेल्ट कट करेंगे। आप देखिए बंद वाली साइड मैंने अपनी तरफ रखी है। यहाँ फुल शोल्डर लाइन है साढ़े सात इंच, आधा इंच हमें ड्रॉप करना है और उसके बाद फिर से साढ़े सात इंच लंबाई लेनी है। यहाँ से फुल बस्ट लाइन है 38, उसका चौथा भाग करके उसमें सिलाई का ऐड करें। शोल्डर से 14 इंच नीचे आएगी वेस्ट लाइन, वेस्ट लाइन है 32। अब उसका चौथा भाग करके हम निशान लगाएंगे, मगर हमें ये पूरी फिटिंग नहीं देनी है कमर पर, तो इसलिए मैंने 9 इंच पे ये निशान लगाया है, जैसे कमर थोड़ी लूज़ रहे। यहाँ से मैंने आर्म राउंड का निशान लगा दिया है गोलाई में। अब देखिए कमर से बिल्कुल एंड तक हमें इस तरीके से ए शेप में निशान लगाना है इस टॉप पार्ट में। गले की चौड़ाई हम पौने चार इंच रखेंगे। यहाँ मैं बॉट नेक बनाऊंगी। अब आधा इंच जो ड्रॉप किया है उसको शोल्डर स्लोप में मिलाकर इसकी कटिंग कर लें।
अब यहाँ पर देखिए नीचे जो कोना निकला हुआ आपको दिख रहा है, वहाँ पर हम इस तरीके से हल्की सी गोलाई देकर और इस कोने को कट करेंगे। अब यहाँ से कपड़ा बंद है, उसको अलग-अलग कर लें और इसमें से एक पैनल फ़िलहाल हटाएं। अब ये है हमारा फ्रंट पैनल। फ्रंट पैनल में हमें फ्रंट आर्म राउंड की कटिंग करनी है। एक इंच अंदर की तरफ इस तरीके से डीप कटिंग कर लें। फ्रंट में गले की लंबाई तीन इंच रहेगी। अब इन दोनों निशानों को मिलाकर इस तरीके से बॉट नेक का शेप दें और इसकी कटिंग कर लें। अब देखिए फ्रंट में जो पैटर्न मुझे तैयार करना है वहाँ फ्रंट को मैं थोड़ा ऊंचा रखूंगी, तो करीब चार इंच हमें ऊपर की तरफ निशान लगाना है और यहाँ बिल्कुल कोने तक हम इस तरीके से हाफ सर्कल में इस तरीके से निशान लगाएंगे और इसकी कटिंग कर लेंगे। फ्रंट की पूरी कटिंग हो चुकी है। बैक पैनल में हमें बैक नेक कट करना है। यहाँ भी गले की चौड़ाई पौने चार इंच रहेगी। गले की लंबाई हमें डेढ़ इंच रखनी है। इन दोनों निशानों को मिलाकर बॉट नेक का शेप दें और इसकी कटिंग कर लें। दोनों पैनल्स टॉप पार्ट के मैंने कट कर लिए हैं। स्लीव्स को हमने पहले ही कट किया था। अब हम stitching स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बॉटम को स्टिच कर लेंगे। देखिए कोई भी दो पैनल्स लें, उनको आमने सामने रखें। अब हम यहाँ से दोनों को आमने सामने रखकर और क्रॉच लाइन से जोड़ देंगे। करीब आधा इंच सिलाई में दबाएं और बाकी जो दो पैनल्स हैं उनको भी आमने सामने रखें और क्रॉच लाइन से सिलाई लगाकर उन्हें जोड़ दें। दोनों को जोड़ने के बाद अब इन दोनों पैनल्स को हमें आमने सामने रखना है और यहाँ साइड से इसको बंद करना है। एक साइड मैंने पॉकेट बनाया है। पॉकेट की कटिंग और stitching पहले मैंने शेयर की हुई है, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अब देखिए साइड बंद करने के बाद अब हमें मोरी को फोल्ड करना है। जितना भी आपने मोरी का एक्स्ट्रा रखा हो उतना हमें फोल्ड करना है। यहाँ मैंने तीन इंच एक्स्ट्रा लिया था तो तीन इंच तक मैंने इसे फोल्ड कर लिया है। दोनों मोरी को फोल्ड करने के बाद अब हम मोरी को बंद करेंगे। यहाँ तैयार मोरी मुझे आठ इंच चाहिए। एक इंच मैंने एक्स्ट्रा सिलाई का लिया था तो एक इंच हमें यहाँ सिलाई में दबाना है।
अब देखिए, जैसे जैसे सिलाई को हम आगे लेंगे तो हमें सिलाई को कम करते जाना है। यहाँ क्रॉच पर करीब आधा इंच ही सिलाई में दबाएं और दूसरी तरफ फिर से साइज़ के हिसाब से मोरी को बंद करें। अब हम यहाँ इलास्टिक लगाएंगे। ये मैंने बत्तीस इंच के लिए छब्बीस इंच लंबा इलास्टिक लिया है और इलास्टिक मैंने यहाँ पर लगा दिया है। इलास्टिक लगाने का तरीका भी मैंने पहले शेयर किया है। अब हम स्लीव्स को तैयार करेंगे। स्लीव्स को पहले इस तरीके से सिंपल फोल्ड कर लें, जैसे हम थ्री फोर्थ स्लीव्स को फोल्ड करते हैं। फोल्ड करने के बाद अब यहाँ पर हम इलास्टिक लगाएंगे। देखिए, ये मैंने पतला इलास्टिक लिया है और जैसे मैंने दिखाया है इस तरीके से इलास्टिक को मेज़र करें। अब तीन इंच, करीब तीन इंच की लंबाई पे हमें ये इलास्टिक इस तरीके से लगाना है। इलास्टिक के ऊपर ही सिलाई लगा दें। देखिए, स्लीव का पैटर्न मैंने कुछ इस तरीके से बनाया है। दोनों स्लीव्स तैयार करने के बाद अब हम फ्रंट पैनल का नेक तैयार करेंगे। इस बॉट नेक के लिए मैंने सेम साइज़ की ये पट्टी कट की है। अब यहाँ से सिलाई लगाकर इस बॉट नेक को हम तैयार करेंगे। ये फ्रंट का बॉट नेक तैयार हो चुका है। अब बैक पैनल में जो नेक है उसको भी मैंने सेम इसी तरीके से तैयार किया है। अब दोनों को आमने सामने रखें और शोल्डर लाइन से दोनों को आपस में जोड़ दें। यहाँ से सिलाई लगाकर हम दोनों को जोड़ देंगे। शोल्डर लाइन जोड़ने के बाद अब हम यहाँ पूरे आर्म होल पर स्लीव्स लगाएंगे। स्लीव्स लगाते टाइम स्लीव्स को बिल्कुल भी खींचना नहीं है, बिल्कुल आराम से स्लीव्स को इस तरीके से गोलाई में घुमाते जाएं और आर्म राउंड पर स्लीव लगा दें। दोनों स्लीव्स हम इस तरीके से लगा देंगे। स्लीव्स लगाने के बाद अब हमें चौड़ा बेल्ट तैयार करना है। ये मैंने पाँच इंच चौड़ी पट्टी ली है और इसकी जो लंबाई है वो करीब छत्तीस इंच है। अब इसको हम इस तरीके से फोल्ड करेंगे। यहाँ से एक कोने को कट करेंगे। अब यहाँ से हमें सिलाई लगाकर इस बेल्ट को सीधा करना है। देखिए, बेल्ट को मैंने इस तरीके से तैयार कर लिया है। दोनों बेल्ट तैयार करने के बाद अब इसको हमें यहाँ कमर पर अटैच करना है। दोनों को मिलाकर इस तरीके से छोटा कट लगाएं कमर पर, जैसे दोनों बेल्ट एकदम आमने सामने आने चाहिए। देखिए, जहां मैंने निशान लगाया है यहाँ पर हमें बेल्ट को अटैच करना है। जो खुली हुई साइड है वो यहाँ पर इस तरीके से अटैच कर लें। बेल्ट लगाने के बाद अब हम इस टॉप पार्ट को साइड से बंद करेंगे।
देखिए यहाँ कमर से भी हमें इसे थोड़ा लूज़ रखना है और आगे की तरफ ए शेप में लेना है। स्लीव का ओपन साइज़ आपको जितना भी चाहिए उतना रखें। यहाँ मैंने साइज़ से थोड़ा लूज़ ही रखा है। बिल्कुल एंड तक दोनों साइड बंद करने के बाद अब नीचे से हम इस टॉप पार्ट को फोल्ड करेंगे। देखिए इस तरीके से करीब आधे इंच तक हमें दो बार फोल्ड करना है और पूरी गोलाई में हमें सिलाई लगानी है। इस तरीके से पूरा co-ord सेट हमने तैयार कर लिया है। co-ord सेट अलग-अलग पैटर्न्स में आते हैं। ये पैटर्न भी पहना हुआ काफ़ी स्मार्ट लगता है, आप इसे ज़रूर ट्राई करें। आपको मेरा ये co-ord set design कैसा लगा लाइक शेयर कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you for watching this video.